बहुत सारे लोग आजकल जवान पठान के बारे में बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं और लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो है Action ka baap लेवल है। एंड मैं यही कहना चाहूँगा कि शायद लोग हॉलीवुड के फिल्मों को भूल चुके हैं। एक ऐसा action film जो है इस साल आ गई है, वो भी theatre में रिलीज़ हो चुका है, जिसका नाम है Expend4bles। इसको देख के ना आप लोग ये सोचोगे कि लियो का जो यूनिवर्स है, जो कि आ, मतलब लोकी यूनिवर्स के नाम से जाना जाता है, और साथ में एटली का जो यूनिवर्स है जो आजकल शाहरुख खान के साथ बड़े बड़े फिल्में बना रही है, ये सब तो मतलब बच्चे हैं, असली दादाजी तो हॉलीवुड में छुपा हुआ है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा एक्शन देखना पसंद करते हैं उनके लिए आज मैं ये फिल्म का रिव्यू लेके आया हूँ दोस्तों, जिसका नाम है Expend4bles। ये इस फिल्म फ्रेंचाइजी का पार्ट फोर है और तीन फिल्म जो है पहले ही आ चुका है। लास्ट फिल्म जो है वो 2014 में आई थी। एंड स्टार विथ, अपना दिल थाम के बैठिएगा, Jason Statham and Sylvester Stallone, 50 Cent, Megan Fox. दोस्तों ये जितना भी नाम मैंने बताया ना, ये सब हॉलीवुड के एक्शन सुपरस्टार है। इनकी फिल्म अगर आप लोग देखोगे तो फिर आप लोगों की नज़रिया एक्शन की तरफ बिल्कुल बदल जाएगा। कहाँ बॉलीवुड का एक्शन और कहाँ हॉलीवुड का एक्शन, आपको यही लगेगा कि ये जो सारी फिल्में बॉलीवुड में आजकल बन रही है, ये तो इन लोगों को हॉलीवुड जैसा बनाने के लिए और भी दस साल लग जाएंगे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं हूं विवेक, आप सभी का होस्ट, एंड FILMY OXYGEN को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर मेरा रिव्यू आप लोगों को अच्छी लगती है तो। तो देखो ये जो फिल्म है ना, आप लोगों को हर 10 मिनट के बाद एक ऐसा एक्शन दिखाएगा जिसके बाद आप लोग अपनी सीट से नहीं उठ पाओगे। खास करके इसका जो बीजीएम है भाई साहब, मतलब मस्त है एकदम। मेरा तो चुम्मा देने का मन कर रहा था, क्या बीजीएम लगाया है। और इस बीजीएम को सुनने के बाद आप लोग भी यही सोचोगे कि इसको अपने फ़ोन के रिंगटोन में क्यों ना लगाया जाए। और साथ में जो एक्शन सीन दिखाया गया है, गन फाइट ले लो या फिर हैंड टू हैंड कॉम्बैट ले लो या फिर हेलीकॉप्टर से हेलीकॉप्टर का फाइट, वहाँ पर जो गन्स चलती है, जो वहाँ पर जो सीजीआई इफेक्ट दिया गया है, जो साउंड इफेक्ट दिया गया है, जो डाटा साइंस का यूज़ किया गया है, मतलब एकदम कमाल का है। आप लोगों को मालूम ही होगा कि 500 करोड़ का खर्चा करके जो आदमी आदि पुरुष बनाया था, क्या बनाया था। ये जो फिल्म है ना, इसको देख कर आप लोग कहोगे कि हाँ भाई साहब, मैंने एक असली वाला action film देख के आया हूँ, वो भी हॉलीवुड का। और दुख की बात यह है दोस्तों कि Sylvester Stallone इस फिल्म के बाद अपनी करियर को ख़त्म करने वाली है। हालांकि हमको उससे कुछ मतलब नहीं है, हम लोगों को तो बस फिल्म का मज़ा लेना है। ये आदमी जो है ना बिल्कुल लेजेंड है। और इनका पहला फिल्म जो आया था रैम्बो नाम से, आप लोगों ने अगर उस फिल्म को नहीं देखा होगा तो फिर मैं चाहता हूँ कि आप लोग सिर्फ उसका ट्रेलर ही देख लो यूट्यूब के बाद, उसके बाद डिसाइड करना कि ये फिल्म आप लोगों को देखना है या फिर नहीं। एंड फिल्म देखने के बाद मैं भी इसका रिव्यू लाने वाला हूँ दोबारा। तो दोस्तों रिव्यू यही तक था, एंड बाय, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.